लो दोस्तों वेलकम बेक टो मैं यूटुब चैनल एडियो अपडेट सो दोस्तों होप आपको आपको आप रेकुलर्ली मेरे वीडियो देख रहे हैं और आपको एजुकेशन द्वारा जो भी अपडेट्स आते जा रहे हैं वो सारे आपको पता चल रहा है टाइम टॉ टाइ करने हैं साथ ही साथ रिजल्ट्स भी डिक्लियर करने हैं और जबकि पहले यह सीटी निकाय दिया था कि 1st of November से सारी कॉलेजिस ओपन हो जाना चाहिए और उसके बाद में आपका सेशन शुरू हो जाना चाहिए था बट वो सारा टाइम लाइन टाइम कोई लोग मीट नहीं कर पा रहे थे जिस बीकॉज ऑफ टैट इशुस क्रियेट हो रहे थे और काफी मिन्स यह सिंप्ली कंटेंट टू कोड हो जाता जो भी कोड का जो आदेशा आया हुआ था उसके अगेंस्ट में हो जाता सो उसे रोकने के लिए उसे रोकने के काई सारे प्रयास किये गए और उसके बाद में फाइनली डेट अनाउंस हो चुकी है कि पिफोर टैन्थ आफ नवेंबर आपका जो फाइनल येर का रिजल्ट है वो सारे ही डिकलियर कर दिये जाएगे और मॉस्ट नाइंटी फाइफ परसंट में नाइंटी फाइफ परसंट स्टू नवर्ष उन स्टूडन्स को एगजाम देने का सही से मौका नहीं मिला और उनका स्टूडन्स को उन स्टूडन्स की जो रिजल्ट सयसे पेंडिंग रख्दिया जाएगा और बाकी सारे ह Radhi Hall को प्रसंटेश स्टूडन्स को उनका रिजल्ट दे दिया जाएगा तकि contenido अपन ऐसा है जिससे हमें काफी सारे doubts clear होंगे because इससे हमें ऐसा पता चलेगा जो post relations के लिए जो students wait कर रहे हैं दिनकी exams March, June, July में हो चुकि यह results आ चुकि है बिटम का admission procedure शुरू नहीं हुआ है जो कि easily wait कर रहे हैं जो कि एक बार यहां पर सारे final year के exams हो जाए उसके बाद में इनका admissions का procedure शुरू होगा so finally जब जैसे कि काफी सारे colleges, काफी सारे universities जो भी हमारे महारास्टर के अंदर आता जैसे Mumbai universities ने भी call out कर दिया है most of the results यहां पर already declare हो चुके है Mumbai university के और MCE के भी results चुप कुछ pending है वो आने वाली 10 November तक के वो लों भी उसे release कर देंगे और पूरी university से भी circular release हो चुका है कि means by 10th of November they'll declare the result and apart from that नाखपूर university, अमराथ university they are also working on the same track so they'll declare it as soon as possible so दोस्तों यह हमारे ले काफी अच्छी ख़बर हो सकती है कि हाँ, at least अभी जो procedure हो रहा है at least हमें इतना तो शेयरिटी है कि government कुछ ना कुछ one by one, one by one steps ले रही है जिसका ultimate result यही आएगा कि जो हमारा, जो भी pending admissions है admission procedure जोतने भी struck हो चुका है, वो सारे ही re-initiate होगे और फिर उनकी सुरुवात होगी जैसे कि हम लोग ने लास्ट वीडियो में भी discuss किया था कि जो SEBC का quota है, जो Maratha R-Action का जो अभी problem चल रहा है जिसके अंदर में अभी उसका निवारन हुआ नहीं है तो उसके लिए भी fast track committee बिठाई गई है, जैसे कि काफी सारे students का comment box में message आया था कि sir, आगे कुछ update आया कि नहीं, Cap Rounds का क्या update आया तो वो भी update में साथ ही साथ दे देना चाहता हूँ कि दोस्तों, ये इस तरीके से बताया गया है, जो कि पहले आपका three judge का जो bench होता है Supreme Court का वहाँ पे हमारा, वहाँ पे Maratha R-Action की सुनवाई गई थी बट वहाँ पे उन्होंने completely बता दिया गया है कि इसे constitutional bench पे ले जाया जाए जो कि constitutional bench that is CB, ये क्या होता है ये five judges का एक bench होता है, जिसे यहाँ पे जैसे कि अगर आपको पता होगा अगर आपने देखा होगा अयोध्या का जो हमारा हुआ था राम मंदिर का जो issue हुआ था जिसका solution कैसे पता चला finally उसे fast track bench पे ले गया गया जिसे हम लोग five judge bench भी कहते है फिर उन five judge ने बैठ के फिर इसका solution निकाला गया just because जैसे कि हम जानते है supreme court ने भी इस case को delay कर दिया था by four week और हम लोग काफी सारे लोग सारे लोग गबरा गए थे कि like four months four weeks means again one month अगर one month one month सिर्फ सुनवाई के लिए delay हो जाता है उसके बाद में सिर्फ सुनवाई ही होते रहेगी तो solution कब आएगा तो उसी को वीरोध करते हुए हमारे जो maratha maratha जो reservation है उनकी जो प्रमूक है हमारे विनोत पार्टेल जी उन्होंने fast track की demand की है supreme court से और फिर उसके बाद में five judge panel का जो एक निरनाई लिया गया और वो approved भी हो चुका है जल्द से जल्द वहाँ पे means इन लोग कल ही जैसे cabinet का meeting भी हुआ था के अंदर भी discuss किया गया था कि 11th का admission जल्द से जल्द शुरू होगा तो दोस्तों आप लोग का काफी सारे students का ये question है कि 11th 11th क्यों focus किया जा रहा है why not MB, MMS, CET just because क्योंकि हमारा MB, MMS, CET पहले भी हमारा काफी पहले से exam हो चुका है तो क्यों हमारा focus क्यों नहीं हो रहा है पर दोस्तों आपको समझने वाली बात है एक बार अगर जो admission procedure है वो आपको 11th के point of view से ही देखना होगा जैसे कि 10th का एक student pass out होके 11th में आएगा वैसे ही 11th का student pass out होके B, B, C, जो भी हो graduation के लिए जाएगा और definitely फिर वैसे ही graduation का student लेके post graduation के लिए जाएगा तो दोस्तों ये सारी चीज़े simultaneously होगी ये आपको ऐसा नहीं सोचना है कि ये one by one होगी तो आपका chance कब लगेगा ऐसा कुछ नहीं होगा जो भी procedure होगी वो simultaneously होगी तो आपको equal amount of time ही देना होगा और आपका भी जल्द से जल्द हो जाएगा तो दोस्तों यही मुझे आपसे यही सारी details share करनी थी जो कि मैं आपसे करना चाहता था बट मैं कुछ दिनों से दो दिन से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था किसी कारण वर्ष बट होप आपको ये सारी details आपको काफी काम में आई हो और आपको काफी सारे चीजों का queries आपके solve हो चुके हो तो दोस्तों हाँ अभी जो निर्ना है वो within one week आ जाएगा और जो भी solutions है वो अभी सरकार के सामने आ जाएगे तो वो लोग ही अपने को बता पाएंगे जो four weeks तक के हमें रहा देखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी जैसे ही हमें कुछ भी news आता है मैं आपसे share कर दूँगा तो दोस्तों जुड़े रही हैगा मेरे channel के साथ में और साथी साथ अगर आपको video पसंद आता है तो channel को like और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा ताकि आपको इसी तरीके से वीडियो आते रहें और इंडियन एजुकेशन द्वारा जो भी अपडेट्स आते रहें वह सारे ही आप तक पहुचते रहें और आप उसका अपने आपको भी डे टो डे अपडेट रखते जाओ तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही जैहिन जैभारत थेंक्यू